Hello everyone, how are you guys? तो कैसे हैं आप लोग? आई होप बिल्कुल अच्छे होंगे। सो <clears throat> आज हम लोग जो टॉपिक शुरू करेंगे that would be a very important topic for all of you. आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, which is known as coding decoding. So coding decoding होगा और मैं कोशिश करूंगा कि ये टॉपिक मैं इस वीडियो में पूरा कंप्लीट कर दूं और आपको कहीं और कुछ भी करने की ज़रूरत ना पड़े। वैसे तो अगर हम लोग coding decoding स्टार्ट करते हैं, मत मानो कि अगर मैं आपको coding decoding सिखाता हूँ तो coding decoding कई तरीके के होते हैं, मतलब बहुत ही इनका वाइडेस्ट वाइड एंड ब्रांच है। अगर हम लोग बात करें coding decoding के अंदर पे कई बार क्या होता है, alphabetical series भी आ जाता है कि अगर ए, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं कुछ लिखूं कि ए बी सी डी और यहाँ पे लिख दूं ई एफ जी एच, तो ए के लिए कोड हो गया ई, बी के लिए कोड हो गया एफ, सी के लिए कोड हो गया जी और डी के लिए कोड हो गया एच। तो इस तरह से coding decoding का नाम होता है। इसे हम फर्दर alphabetical series भी बोल देते हैं कई बार, ठीक है। इसके कई सेक्शंस हैं, तो एक नहीं है कि अगर आप ये alphabetical series जान गए, अगर आपको आपने alphabetical series जान लिया तो आपको लगेगा कि नहीं नहीं सर हमने पूरा coding decoding जान लिया। लेकिन आ, उसके लिए coding decoding समझने के लिए जो प्रीरिक्विस्टिक रिक्वायरमेंट है, मतलब जो आपको आना चाहिए एटलीस्ट, वो ये है कि आपको alphabetical series के प्लेस वैल्यू याद होने चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि के किस पे स्टैंड करता है, तो आप किस नंबर पे स्टैंड करता है, तो आप बहुत जल्दी बोलते हैं सर के स्टैंड फॉर 11। तो coding decoding ऐसा नहीं है कि कोई एक सब्जेक्ट में पूछ लिया, मतलब कोई एक पोर्शन से पूछ लिया जाए। फॉर एग्जाम्पल मैं ये भी कह सकता हूं कि अगर ए बी सी डी को ई एफ जी लिखा गया है, then you can answer me that D E F को क्या लिखा जाएगा, राइट। तो इस तरीके से भी ये सवाल पूछ लिया जाता है। तो जैसे कि ए बी सी डी का कोड हो गया ये, तो डी ई एफ का कोड क्या होगा। तो इसके कोई एक पार्ट नहीं है, बेसिकली पार्ट तो बहुत ज्यादा है, ठीक है। हम लोग आज उनमें से एक पार्ट को डिस्कस करते हैं। ऐसा नहीं है कि आ, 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 मतलब उनमें से कोई एक सेक्शन को लेकर डिस्कशन करते हैं। और माइंड my word, अगर आप एक सेक्शन को समझ जाएंगे तो आप पूरी की पूरी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग आपको क्लियर हो जाएगी कि इसमें करना क्या होता है। इसमें कुछ शब्द लिखे गए होते हैं और उस शब्द का जो मतलब होता है वही दूसरे शब्द का मतलब आपको सिंपल वे में बताना होता है। तो आशा करता हूं कि ये आपको समझ में आ रहा होगा। आज हम उसी में से कुछ टॉपिक है, जैसे उसमें coding decoding का ही एक टॉपिक है जिसमें हम लोग कवर अप करेंगे लेटर सीरीज, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज, जैसे अल्फा न्यूमेरिक सीरीज भी कई बार पूछ लेते हैं और कॉन्टिन्यूअस पैटर्न भी पूछ लेते हैं। तो कई तरह तरीके की चीजें ना धीरे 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 इसमें कवर अप होती हैं। देखिए, उसको जानने से पहले बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैं आपको कुछ प्लेस वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस कराऊं। मतलब आपको प्लेस वैल्यू का मतलब बेसिकली समझ में आना चाहिए। <clears throat> Now see the point is that कि अगर मैं आपको ये प्लेस वैल्यू बताऊंगा तो हर बच्चों को ये भी तो क्लियर होना चाहिए कि सर प्लेस वैल्यू अगर मैं, मुझे मुझे मगअप करना है तो मैं क्या करूं। अब देखो पॉसिबल तो नहीं है ना, बोलोगे तो सर प्लेस वैल्यू से मतलब क्या है? आपका पहला क्वेश्चन आएगा सर प्लेस वैल्यू का मतलब क्या है? तो देखो प्लेस वैल्यू का मतलब है जैसे आपको पता है कि ए का प्लेस वैल्यू वन होता है, बी का प्लेस वैल्यू टू होता है, सी का प्लेस वैल्यू थ्री होता है, और ये मुझे लगता है हर बच्चों को पता है, जो बच्चा इंडिया में रहता है उसको भी पता होगा और बच्चा जो यूक्रेन सऊदी अरेबिया इसमें रहता है उसको भी पता होगा कि A stands for one, B stands for two, C stands for three. Again saying ये वन ऑफ द पार्ट है उसका, right? This is I would say one of the part of that, है ना। जरूरी नहीं है कि यही क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ये वन ऑफ द पार्ट है। बट वीडियो को अंत तक देखिएगा, अगेन सेइंग बहुत मजा आने वाला है। अगर आप वीडियो को अंत में अंत तक देखेंगे तो एक सेक्शन तो आपका कंप्लीट मैं करवा दूंगा, इसकी मैं गारंटी देता हूं। एक सेक्शन आपका जरूर से जरूर कंप्लीट हो जाएगा, दैट्स गारंटी गाइस, ये मैं आपको गारंटी देता हूं कि एक ना एक सेक्शन तो आपका इसमें कवर अप हो ही जाएगा, राइट। <clears throat> तो चलिए देखते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं कि हम बेसिकली आगे क्या करेंगे। तो इसमें देखिए कुछ प्लेस वैल्यूज जो मैंने बना के रखे हैं। अब कोई बच्चा बोलेगा सर इतना कैसे याद कर सकते हैं, it's not possible for me to remember these all things, sir possible नहीं है, तो क्या करेंगे, है ना। तो अब देखिए मुझे लगता है जैसे मैंने बताया था ना, यहाँ तक तो हर बच्चे को क्लियर होता है, A for one, B for two, C for three and D for four, हर बच्चे को क्लियर होता है, इसमें परेशानी नहीं आती है। E for five, F for six, G for seven, H for eight, यहाँ पे परेशानी आना शुरू होती है। लेकिन अगर आप बहुत अच्छे से देखेंगे तो Z की वैल्यू आपको याद होती है। अब कुछ तो ऐसी चीजें हैं ना जो अब आपको याद नहीं हो रही हैं, राइट। कुछ ऐसी चीजें हैं ना जो अब आपको ये याद नहीं हो रही हैं, तो भैया याद कैसे करेंगे इसको, that would be a big issue ना। भैया ये याद कैसे होगा, क्या इनका कोई तरीका है करने का, या what what we can do, right. चलिए देखते हैं। अब इसमें कुछ तरीके हैं कि आपको मल्टीपल्स ऑफ फाइव बेसिकली याद होना चाहिए। मल्टीपल ऑफ फाइव फाइव मतलब E for five, J for ten, O for fifteen, T for twenty and Y for twenty five. तो ये पांच के मल्टीपल्स वाले हैं, ठीक है, जिसको आप नाम दे सकते हो जो कहलाता है इजॉटी। क्या कहते हैं इसको हम लोग? हम लोग इसको कहते हैं इजॉटी। पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, ये बेसिकली होता है इजॉटी, जो कि I would say one of the important चीज है, इंपॉर्टेंट चीजें आपको इसमें समझ में आती हैं। दूसरा इसमें सेक्शन है कि अच्छा ये किसको नहीं याद है, A for one, B for two, C for three and D for four, ये किसको नहीं पता है।
क्या ये बात बिल्कुल सही है? हर किसी को पता होता है कि ए का वैल्यू वन होता है, बी का टू होता है, सी का फोर होता है, सी का थ्री होता है, डी का फोर होता है। साथ साथ आपको इजॉटी को कुछ दिमाग में रखना है। आई थिंक आधी जनता को तो ये पता होगा, जो वीडियो देख भी रहे होंगे ना उनको ये बात पता होगा कि अच्छा इसका मतलब इजॉटी होता है, ठीक है। अब सर एफ का कैसे याद रखें, तो मैंने कुछ तरीके लगाए हुए हैं यार, मतलब जस्ट जस्ट इस पीडीएफ पे थोड़ा मेहनत किया हुआ है मैंने, ताकि आ, आप लोगों को मजाक मजाक में ये याद करवा दिया जाए, मतलब you know हंसते खेलते कूदते आप लोग ये सब आ, तुरंत ही पढ़ लें। तो अगर हम इस चीज को पूरा करेंगे तो बेसिकली देखेंगे कि एफ जिसका प्लेस वैल्यू है छः, अगर हिंदी में प्रोनाउंस किया जाए तो कहेंगे सिक्स। तो क्या मैं फिक्स को सिक्स बोल सकता हूं? It's like rhyming word. क्या मैं फिक्स को सिक्स बोल सकता हूं? It's like a rhyming word, एक तरह का राइमिंग है ये, फिक्स को सिक्स। तो जब भी आपके दिमाग में एफ आएगा तो आप रिलेट कर जाना फिक्स एंड देन सिक्स। जब भी आपके दिमाग में ऐसा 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 आता है तो आप रिलेट कर जाना कि फिक्स फॉर सिक्स, मतलब मतलब that's that's how you go for it. Fix and six both are same, fix and six both are same, आप ऐसे कुछ रिलेट कर सकते हैं इससे, ठीक है। दूसरी बात आप यहाँ पे देखेंगे कि हमारे पास है जी सेवन नेशंस। पता है आप लोगों को G seven nation, G seven summit होता है हमारा, जो कि आई वुड से इंपॉर्टेंट है। G seven summit, G seven nations, ये भी आई वुड से इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए अगर अपन लोग बात करें तो, ठीक है। If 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 we talk about it. आगे चलते हैं, एच को क्या लिखते हैं सर? तो एच बन जाता है हमारा, देखो एच बेसिकली एट बनता है। अगर तुम एच को लिखो, ये सब तरीके हैं sir, this is all are the ways in which you can do it. H को क्या लिख सकते हो? एट लिख सकते हो, इस तरीके से एच को लिख सकते हो एट, तो एच अपने आप एट बन जाता है। अपने आप नहीं, जैसे एच दिमाग में आया तो एट आना चाहिए, एच का फिगर आया तो फिर एट तुम्हारे दिमाग में आना चाहिए, ठीक है। अब हमारे पास है, देखो आई को क्या लिखेंगे, कर्सिव राइटिंग में तो आई को नाइन ही लिखते हैं, याद करो कुछ पुराने दिन, कर्सिव राइटिंग, इनफैक्ट कई सारे बच्चे नाइन ही लिखते हैं, I am, तो I for nine only, I for nine only, that's my मतलब ये मैं आपको गारंटी के साथ कह रहा हूं, I relates for nine only, इसमें कोई दो राय नहीं है, राइट, इसमें कोई दो राय नहीं है, मेरे हिसाब से ये करेक्ट है। दूसरी बात है आपके पास सामने है किंग्स इलेवन पंजाब। अब किंग्स इलेवन पंजाब का कहने का क्या मतलब है कि के फॉर इलेवन, तो किंग्स इलेवन, इसीलिए किंग्स को इलेवन पे रखा गया।
एक और एक ग्यारह, तो भैया के की वैल्यू आ गई, बिकॉज किंग्स इलेवन पंजाब है ना, किंग्स इलेवन पंजाब, तो भैया के की वैल्यू आ गई। सो यहाँ पे भी आपको क्लियर होगा अप्रोक्सीमेटली, तो मैं बोलूँगा कि क्लियर ही होगा। फिर हमारा आ गया एल। सर एल को कैसे याद रखेंगे? अब लंच टाइम का तो टाइम तुमको पता होगा, लंच टाइम बारह बजे होता है, लंच का जो टाइम है वो बारह बजे होता है, लंच का जो टाइम है वो बारह बजे होता है, तो L for twelve, can we say this? बिल्कुल, लंच टाइम मतलब बारह, लंच टाइम मतलब बारह, इसीलिए हम लोग लंच टाइम को क्या बोलते हैं, ट्वेल्व नून बोल देते हैं। कई बार हम लोग लंच टाइम को क्या बोल देते हैं, ट्वेल्व नून बोल देते हैं। One of the most important things, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको अपने दिमाग में रखना है। I hope this makes sense to all of you, I hope this makes sense to all of you and you are getting this guys, because this things are very very important, है ना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो you all should know this, right? You all should know this, everyone. I hope you are getting, I hope you are getting. चलिए फिर है मेरे पास मैं तेरा हीरो। भैया अब एम फॉर तेरा, एम को याद करने के कई तरीके हैं, जैसे छब्बीस का आधा भी होता है तेरह, जो कि आधा है आता है मिडिल में, और ये सुपरमैन ऐसे खड़ा है, मैं तेरा हीरो भाई, मैं तेरा हीरो, तो तेरा आ गया। अब मतलब मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ, जब आप इसे पढ़ोगे तो आपको हँसी भी आएगी कि अरे सर ये क्या करा रहे हो, मतलब ये तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, मैं तेरा हीरो, है ना। या मिडिल लेटर भी आप कह सकते हो, मिडिल लेटर तेरह, आप अपने आप में काउंट कर सकते हो, सर मिडिल लेटर तो तेरह है तो तेरह हो सकता है, क्या दिक्कत है? मेरे हिसाब से तो कोई दिक्कत नहीं है, ना ही आपको कुछ दिक्कत लगनी चाहिए इसमें, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। Is it right? I hope you all are getting this everyone. आगे आते हैं सर, अब है फोर्टीन्थ नवंबर जो कि होता है चिल्ड्रन डे। फोर्टीन नवंबर क्या होता है, जो कि होता है चिल्ड्रन डे। अब हैप्पी चिल्ड्रन डे आपको पता होगा चौदह तारीख, तो फोर्टीन्थ नवंबर और एन फॉर फोर्टीन, फोर्टीन्थ नवंबर और एन फॉर फोर्टीन याद हो गया सर? सर याद ही तो करना है, इज इट राइट सर? याद ही तो करना है, एन फॉर फोर्टीन और फोर्टीन नवंबर, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ, अगर आप इसको बहुत अच्छे से समझना चाहें तो। दूसरी बात है क्वीन से खतरा, मतलब क्यू, क्वी, क्यू फॉर सेवनटीन। अब भैया क्वीन से तो हर किसी को खतरा होता है, ये ऐसी चीज ही है, क्वीन से हर किसी को खतरा होता है, तो इसीलिए तो क्वीन होता है सत्रह। क्या भाई मजे की बात है ना, क्वीन से होता है खतरा इसीलिए होता है सत्रह।
एक बार मेरे साथ रिपीट करो, याद हो जाएगा। क्वीन से होता है खतरा, इसीलिए होता है सत्रह। मेरे साथ पढ़ो, क्वीन से होता है खतरा, इसी के लिए होता है सत्रह। तो क्वीन से खतरा मतलब सत्रह। अब आया सर आपके सामने आर फॉर एटीन। अब सर आर फॉर एटीन मतलब क्या? राइट टू वोट आ गया सर। आपकी उम्र जो होती है राइट टू वोट के लिए वो एटीन होती है। अगर आप ऐसे याद कर लो, करो, एज तो आपका अट्ठारह ही होता है, नहीं तो आप ऐसे याद कर सक, कर सकते हैं। अगर आप हिंदी में बोलेंगे ना अट्ठारह, तो आप आर आर आर, ये मूवी का नाम है R R R R R R R R, अट्ठारह, तो सर आ गया एटीन। अट्ठारह मतलब एटीन, समझ आ रहा है? अभी याद आया होगा वो मूवी आई थी ना आर आर आर, जिसको ऑस्कर आ, मिला था, वो इसी गाने के लिए, नाटू नाटू गाने के लिए मिला था, है ना? हाँ, तो समझते जाओ, आई थिंक इंटरेस्टिंग भी लग रहा होगा, मजा भी आ रहा होगा। मतलब मेरे हिसाब से तो इंटरेस्टिंग भी लग रहा होगा और मजा भी आ रहा होगा। इसमें कोई कोई भी दिक्कत वाली बात मेरे को तो नहीं लग रही होगी, ना ही तुम्हें लग रही होगी। मजा आ रहा है ना सभी को? ऐसा तो नहीं है किसी कोई एक बच्चे को मजा ना आ रहा हो, ठीक है, ऐसा तो नहीं है। चलो मजा तो आ रहा होगा। अब आया सर आपके सामने उन्नीस। सर उन्नीस कहने का मतलब होता है एस फॉर नाइनटीन। उन्नीस, एस फॉर नाइनटीन आ गया सर आपके सामने, एस फॉर नाइनटीन, उन्नीस, एस फॉर नाइनटीन सर, उन्नीस, समझे आप? उन्नीस एस फॉर नाइनटीन सर, धमाकेदार, I would say धमाकेदार है ये, मेरे हिसाब से धमाकेदार है, कोई इसमें दिक्कत वाली बात तो सर है ही नहीं, कोई इसमें दिक्कत वाली बात तो सर है ही नहीं। मुझे लग रहा है एकदम आपको समझ में ये आ रहा होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। I hope you are getting this fine. उन्नीस हिंदी में जब लिखते हैं तो लिखते हैं उन्नीस, तो एस फॉर नाइनटीन आ गया आपके सामने। चलो ठीक है। अच्छा, कौन बच्चे को नहीं पता होगा कि टी फॉर ट्वेंटी होता है? मतलब टी फॉर ट्वेंटी मतलब टी ट्वेंटी नाम रखा गया है, टी ट्वेंटी मतलब टी फॉर ट्वेंटी नाम रखा गया है, टी ट्वेंटी तो टी फॉर ट्वेंटी, आसान बात है। दूसरी बात, यू, टी यू, यू मतलब क्या? यू मतलब यू, यू मतलब तुम, यू मतलब यूथ, यू मतलब यूथ, यू मतलब यू को क्या बोलेंगे? यू को अभी से ना यू, यू मतलब Y O you, you Hindi में बोल, मतलब ऐसे बोलो तो यू कहलाता है, अगर ऐसे बोलो तो यू कहलाता है, बट ऐसे बोलो तो वाई ओ यू कहलाता है, उसमें टी एच लगा दो सर, ट्वेंटी वन ईयर। आपका वोट करने का एज अट्ठारह साल है, लेकिन आप यूथ इक्कीस साल में कहलाते हैं। विक्ट्री से twenty two, two and two, twenty two, victory, victory, V for victory. इसीलिए हम ऐसा दिखाते हैं, जैसे इस वीडियो को देखने के बाद I would also say victory, फतेह हासिल हो गई हमें। वी फॉर ट्वेंटी टू।
देखो I I I would say that आपको मजा आ रहा होगा, मतलब मेरे हिसाब से तो आप लोगों को बहुत मजा आ रहा होगा, ठीक है। चलिए अब हमारे पास आया एक्स। एक्स क्या है सर? एक्स है 24। कैसे देखो, बेसिकली अगर एक्स लिखो तो तुम उसका, उसको क्रॉस करते हो ऐसे, एक्स को ऐसे क्रॉस करते हो, ठीक है। अब तो तुमने किसी भी चीज का कितना भाग किया, 4 भाग किया। अब भैया 4 तो डी के लिए था, तो इसका मतलब 24 ही बनेगा, बताओ हाँ या ना? 101% 24 बनेगा। डब्ल्यू, डब्ल्यू सर देखो, डब्ल्यू को रोटेट कर दो सर, डब्ल्यू लिखा है ऐसे, इसको कर दो सर ऐसे, 3 आ गया, 3 फॉर तो सी था तो 23 आ जाएगा सर। कितना आसान है। वैसे मैंने डिवाइड किया है और रोटेट भी करना आपको दिखाया है, तो I guess आपको समझ में आ रहा होगा ये। अब y तो पहले कवर हो गया था किसमें, ई में, और z का तो 26 है। अब मैं एक बात आपको गारंटी के साथ कहता हूं कि इस पूरा का पूरा सेक्शन को करते समय कुछ तो आपको पहले से ही याद हो, मतलब अभी इस वीडियो को देखते देखते आपको याद हो गया होगा, कुछ तो आपको इस वीडियो को देखते देखते याद हो गया होगा कि okay that's very good sir, बहुत बढ़िया, एकदम सही में। जैसे लंच टाइम का याद हो गया होगा तुम्हें, मैं लिख के दे रहा हूं, लंच टाइम वाला तुम्हें याद हो गया होगा, मैं ये बात लिख के दे रहा हूं, वहीं कोई दिक्कत नहीं आई होगी। अब सर ये तो कर लिया, क्या इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस होंगे सर? यहां तक तो आपको मजा आया होगा, ठीक है, वहां मैंने कर दिया है। लेकिन देखो इसके ऊपर एक और, एक और छोटा, छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो पहले आपको आना चाहिए, ठीक है, वो मैं आपको बताता हूं। अब इनके अपोजिट भी तो होंगे, क्या इनका अपोजिट होगा? Tricks to remember the opposite part, बिल्कुल होगा। जैसे हम इनका, जैसे हम इनका आ, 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 प्लेस वैल्यू पढ़े थे, उसी तरीके से हम इनका अपोजिट पढ़ेंगे। जैसे देखो, देखो ध्यान से देखना, जैसे ए का हम लोग लिख देते हैं वन, तो आखिरकार लास्ट, क्योंकि देखो वन टू लेकर ट्वेंटी सिक्स हमारा लेटर्स होता है ना, एक से लेकर छब्बीस तक लेटर होता है, तो ये तेरह तेरह में तो डिवाइड हो, हो जाएगा। अगर छब्बीस को डिवाइड करेंगे तो ये तेरह इस साइड डिवाइड होगा, तेरह इस साइड डिवाइड होगा, ऑलवेज हमेशा तेरह तेरह। अब ये जो तेरह तेरह डिवाइड होगा वो बेसिकली कैसे होगा ये भी देखने वाली बात है। तो ए जेड आ गया तो मतलब आजाद नाम है, बी के साथ वाई आ जाएगा बाई, सी के साथ एक्स आ जाएगा क्रक्स, डी डब्ल्यू के साथ do do ड्यू आ जाएगा, ई वी ई ई वी के साथ आ जाएगा इवनिंग हो गया, एफ यू फन के साथ आ जाएगा, G T G T road आ जाएगा, ग्रैंड ट्रंक रोड आपके सामने। अब एच एच के साथ एस आ जाएगा, हम सब हाई स्कूल, I R के साथ इंडियन रेलवे, जे क्यू के साथ जैकलीन जंगल क्वीन, के पी के साथ कमला पसंद कुर्ता पैजामा एंड कानपुर, एल ओ के साथ लव और एम एन के साथ मंजिल। समझ आ रहा है?
That's the point which I am saying you always. ये चीजें मैं आपको हमेशा कह रहा हूं that you should understand this part. Remember me guys, remember me, that's guarantee that you should understand this part, that what I am guiding you right now. ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। अब सर इतना सीखने के बाद कहीं ना कहीं आपके मन में ये बात तो आ गई होगी, सर शुरुआत करते हैं किसकी, क्वेश्चन की। मजा आ रहा है ना सर, शुरुआत करते हैं सर कुछ क्वेश्चन का, उसके बाद तो सर और मजा आ जाएगा, बिल्कुल मजा आएगा सर, गारंटी है। मैं आपको इसका, इसके लिए गारंटी देता हूं सर, बिल्कुल मजा आएगा, इसमें कोई आ, दो मत या दो राय नहीं है सर, बिल्कुल मजा आएगा आपको। देखिए कैसे मजा आता है। Let's begin with the question. अब सर आपके सामने लिखा है A A A Z G T M N और ये पता करना है। ये एक तरह का, ये एक तरह का सीरीज है। अब आपको ये डिकोड करना है। जैसे यहाँ ए जेड, जेड, जैसे यहाँ ए जेड हुआ, जी टी हुआ, एम एन हुआ, वाई बी हुआ, वैसे सर कैसे होगा, क्या लॉजिक लग रहा है इसमें, ये सर आपको डिकोड करना है। सिंपल है, सिंपल है, ये आपको डिकोड करना है आराम से, एकदम आराम से करिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब देखो, क्या आपको ये कुछ समझ में आ रहा है कि Z के बाद T आ रहा है, T के बाद N आ रहा है, कुछ ना कुछ तो सर बन रहा होगा। अगर आप देखें, बस आप लॉजिक लगाते जाएं, आपको समझ में आ जाएगा। A B C D E F N G, तो कितने का गैप हुआ, एक दो तीन चार पांच का गैप हुआ, मतलब छठे स्थान पर यह है। चलो ठीक है। जी के बाद ए के बाद अगर ए के बाद अगर जी है, या तो ये लॉजिक फॉलो होगा कि ए के बाद जी आएगा, जी के बाद एम आ रहा है। A B C D E F G H I J K L M N. अब देखो एक दो तीन चार पांच छह, सर गैप तो बढ़ता जा रहा है। इस अब तो लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा। उम्मीद करता हूं कि आप इसका आंसर बताएंगे, ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आप इसका आंसर बताएंगे। तो अभी इसका आंसर क्या होने वाला है, ए का अगर जी आ रहा है, ए के बाद अगर जी आ रहा है तो देखिए पहली बात गैप है छह का, फिर दूसरी बारी भी गैप है छह का, फिर तीसरी बारी भी गैप होगा छह का, एंड उसके बाद मेरे को मिल जाएगा एस। तो ए जी एम एस क्या मिलेगा, ये मुझे मिलेगा ए जी एम एस, मतलब गैप बढ़ता जा रहा है। फाइन और नॉट? अगर कायदे से देखें तो गैप बढ़ता जा रहा है, A G A G M S, जो गैप है वो बढ़ता जा रहा है। एस के बाद वाई आ जाएगा, फिर ये रिवर्स ऑर्डर में जा रहा है, जे के बाद टी होगा, टी के बाद एन होगा, एन के बाद एच होगा, एच के बाद बी होगा। तो ये रिवर्स ऑर्डर में गैप जा रहा है, मतलब minus six minus six minus six minus six. Is it fine everyone? I hope you all are getting.
Minus six minus six minus six में ये जा रहा है। आशा करता हूं आपको ये क्लियर हो रहा होगा। तो इसका आंसर तो बेसिकली एस एच हो गया है। तो देखो जब हमने इसे निकाला था तो हम डिकोड ही तो कर रहे हैं ना, बेसिकली क्या कर रहे हैं हम लोग, हम लोग यहाँ पे बेसिकली क्या कर रहे हैं, डिकोड ही तो कर रहे हैं। एक बार प्लस सिक्स जा रहे हैं, एक बार माइनस सिक्स जा रहे हैं। अब कोई पूछेगा सर लॉजिक क्या लिखेंगे इसका, तो इसका लॉजिक तो sir addition and subtraction of the same number, simple. या तो आप एडिशन करा लो या तो सब्ट्रैक्शन करा दो of the same number, right. चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। अब हमारे पास सेकंड क्वेश्चन है आपके सामने जो कि कहलाता है A C A C F J O B. क्या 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 कहलाता है, A C F J O B. कुछ ना कुछ लॉजिक तो लग रहा होगा, निश्चित किसी बात है, कुछ ना कुछ लॉजिक तो लग रहा होगा। Now everyone needs to answer me कि क्या लॉजिक लग रहा है गाइस। आप सभी ने मुझे बताना है कि क्या लॉजिक लग रहा है। अगर आप देखिए ध्यान से करें तो A B C D E F G H I J, कुछ लग रहा है, कुछ समझ आ रहा है कि कैसे कैसे आगे बढ़ रहे हैं हम लोग। ए के बाद बी सी, देन ए के बाद B C, then D E F, then G H I, then J. तो अगर आप बहुत ध्यान से देखेंगे तो किसी किसी बार एक, किसी किसी के बाद दो, किसी किसी के बाद तीन, तो किसी के बाद एक, किसी के बाद दो, किसी के बाद तीन, ऐसे आगे बढ़ रहा है, राइट। तो अब ये लॉजिक तो क्लियर है आपको। तो यहां देखिए, पहला पे दो का गैप, फिर तीन का गैप, फिर चार का गैप, फिर पांच का गैप, फिर छह का गैप, फिर सात का गैप। मजा आया? इसको भी कह देंगे कि आप हमेशा क्या कर रहे हो, आप ऐड कर रहे हो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स। क्या कर रहे हो आप? आप कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स को ऐड कर रहे हो। You are always adding consecutive numbers. I hope this is clear. I hope this is clear. None of you are having doubt in this. Clear? तो इसका आंसर यू आ जाएगा। एक एक क्वेश्चन बड़ा ध्यान से अगर आप बनाएंगे ना तो बहुत मजा भी आने वाला है। अब देखिए एक और ये सवाल है जिसको कह देंगे, देखो अब ये लॉजिक है, क्यू ए आर, आर से शुरू किया गया, आर ए एस, एस से शुरू किया, देखो आर से यहां खत्म हो रहा है, आर से यहां शुरू हो रहा है, एस यहां खत्म हो रहा है, एस से यहां शुरू हो रहा है, टी यहां खत्म हो रहा है, टी से शुरू हो रहा है, सब में ए कॉमन है, ए ए ए और ए। अब आर एस टी यू तो अगला वी हो जाएगा, अगला वी होगा, वी होगा मतलब ऑप्शन नंबर ए होगा। समझ आया? तो इस तरीके से देखो बेसिकली कर क्या रहे हो आप, आप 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 यार डिकोडिंग ही तो कर रहे हो। आप बेसिकली कर क्या रहे हो, आप डिकोड कर ले रहे हो कि okay this is having this part, this is having this part, this is having this part, and this is how we can answer. That is the logic behind it. ये एक, एक संपूर्ण लॉजिक है इसके पीछे इसको आंसर करने का। मजा आ रहा होगा उम्मीद करता हूं। देखो सही बात है ना, ए का ए रह जा रहा है और आर के बाद एस हो रहा है, एस के बाद टी है हो रहा है, टी के बाद यू हो रहा है, यू के बाद बी हो रहा है, तो एज इट इज चल रहा है सर, क्या दिक्कत है, कहीं कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से।
आगे चलते हैं। अब मेरे सामने आया आपके पास सेकंड प्रश्न जो कहलाता है बी डी एफ, दूसरा कहलाता है सी एफ आई, देन कहलाता है डी एच आई। अब सर डी एच एल, अब दिमाग लगाओ सर, ठीक है। बी ए, देखो अगर यहाँ पर होता ए तो ए के बाद बना बी, बी के बाद सी, सी के बाद डी, डी के बाद ई, ये तो पक्का है सर ई आने वाला है। और सर ये ऑप्शन आप एलिमिनेट कर सकते हो हमेशा, option elimination is the key, ठीक है। देन आपके पास है D, then E, then F, G, then H, then I, then J. तो भैया ई के बाद तो सर जे आने वाला है। अब ई के बाद अगर जे आने वाला है तो उसके बाद ओ आने वाला है, तो ये क्या बन जाएगा आपका ई जे ओ बन जाएगा, राइट। तो ये ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा। समझ आ रहा है ना सभी को? एवरीवन इज गेटिंग दिस ना, कि मेरे पास आपके पास ये ई जे ओ बन जाएगा। That is also pretty good I would say. बहुत ही आसान तरीके से आप इनका आंसर कर रहे होंगे। एडिशन बेस्ड क्वेश्चन है ये। B C D E D F H J और एफ आई एल ओ। अब बोलोगे सर थर्ड वाले का आपने लॉजिक लगाया नहीं, क्यों लगाने जाएँगे जब जब ऑप्शन एलिमिनेशन ही कर दिए हम लोग, तो एफ आई एल ओ हो जाएगा ना। हर बार प्लस थ्री का गैप जा रहा है, every time it's going plus three का गैप। आसान है यार, आंसर तो किया जा सकता था बहुत ही आसान तरीके से, कुछ करने की आवश्यकता इसमें नहीं है मेरे हिसाब से। मेरे हिसाब से इसमें आप कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप बहुत ही अच्छे से आंसर करते हैं that would be quite good for you, बहुत सही रहेगा आपके लिए, राइट। चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं कैसे कर सकते हैं। A R C S E T, ठीक है। अब आपके सामने आया है sir A R C S E T, इसको कैसे करेंगे सर? कुछ ना कुछ लॉजिक तो होना चाहिए sir, how we can do it, कुछ लॉजिक। अब इसे कैसे कर सकते हैं? अब देखो दिमाग लगाओ, तो पहला है A, then A B C D then E, तो भैया A B gap C D gap E A B C D E F then G आना चाहिए। तो ये गलत, ये गलत, जी में तो या तो आपका ये होना चाहिए या तो आपका ये होना चाहिए। इसके अलावा जी के लिए तो कुछ है ही नहीं। अगर होता ना कि इसके अलावा जी के लिए कुछ होता तो आप लिख भी रहे होते, कुछ है ही नहीं सर जी के लिए इसके अलावा। अब अब देखिए आर एस टी, तो अगला क्या आएगा? या तो यू आएगा या तो वी आएगा। आर एस टी जैसे क्या क्या लिखते हो आप? E F G H I J K L M N O P Q R S T U, तो आर S T U, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। इस तरीके से लॉजिक लगाना है, अंडरस्टैंड? ये जो मैं लॉजिक लगा रहा हूं ना, आपको बस इसी तरीके से लॉजिक लगाना है, बहुत मजा आने वाला है। पूरे के पूरे टाइम आपको इतना मजा आएगा दैट यू वोंट अंडरस्टैंड कि अच्छा दैट्स वेरी गुड, मतलब that's awesome kind of a thing जो आप मैं अभी आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं ना, इससे आपको बहुत मजा आएगा। दैट्स माय पॉइंट पॉइंट. आगे आते हैं, तो आंसर देखिए इसका डी था। मैंने क्या बताया था, आंसर देखिए इसका डी था। काफी अच्छे तरीके से आप आंसर कर सकते थे, राइट? अच्छा, इससे पहले मैं आपको एक बहुत अच्छी चीज बताना चाहता हूँ। Let me just take a short moment of yours, थोड़ा सा आपका टाइम लेंगे, फिर आपको एक बहुत अच्छा चीज बताएंगे। दैट गाइज, Unacademy जो है आपके लिए crack CLAT with Unacademy all India free CLAT scholarship mock test लेके आई है, जो कि 90% आपको स्कॉलरशिप मिलेगा टॉप रैंकर्स को। तो आप जाइए, ये 9 तारीख को होने वाला है, अप्रैल नाइन्थ को ये होने वाला है। मॉक मॉक टेस्ट के सारे डिटेल्स मैं यहाँ आपको मिल जाएगा, स्कैन कर लेना। अच्छा, एक चीज और है भाई, देखो आ, मेरे लिए आप कुछ अगर एक तो लाइक कर देना, हिट द बेल आइकन, ठीक है। दूसरी बात, मेरा कोड है ए एम ए टेन, अगर फ्री हो, अगर लगे कि सर एक अच्छा चीज आप लोग के लिए लेके आ रहे हैं, हमेशा कंटेंट तो मैं हमेशा लेके आता हूं, तो आप मेरा कोड यूज कर देना ए एम ए टेन, थोड़ा मेहरबानी होगी आपकी। ये पूरा का पूरा कैलेंडर है, जाके इसे चेक कर लेना अच्छे से, ठीक है, five year L L L B का। अब मेरा एक बैच आ रहा है, जैसे मैंने कहा कि मैं पढ़ा भी रहा हूं तो मेरा बैच भी आ रहा है जिसको कहते हैं एस लीगल बैच। छह तारीख से ये शुरू है। अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना हो तो भैया थोड़ी सी अपनी कृपा कर देना, क्योंकि मेरे एसेट तो तुम ही लोग हो, मैं क्यों किसी को बोलूंगा, तुम ही लोग मेरे एसेट हो, तो ए एम ए टेन अच्छे से यूज कर लेना, ये तुम्हारे लिए होगा, ठीक है। दूसरा, हमारे पास एक द वॉरियर बैच है, ये ड्रॉपर बैच है, कमिंग सून होने वाला है, तो अगर थोड़ा सा वेट करके लेना चाहते हो या ले लो अभी, ये बैच आ जाएगा, इसमें एनरोल कर लेना, तुम्हारे तुम्हारी मर्जी है, ठीक है। एक हमारे पास लेवल अप बैच है जो कि CLAT और AILET के लिए 24 एस्पिरेंट के लिए है, तो तुम ये भी एनरोल कर सकते हो, ठीक है। और ये तो मुझे काफी लगा, एक बहुत ही सही चीज लगा कि अगर कोई बच्चा एकदम तुरंत चाहता है ना कि सर फटाफट एकदम सब कुछ रिवाइज हो, हो जाए, तो करंट प्राइस है इसका नौ सौ निन्यानवे रुपया। बस आपको कोड यूज करना है सर ए एम ए टेन। मतलब सर इससे आसान मैं बता ही नहीं सकता हूं कि आपको मिलेगा। टॉप फैकल्टीज पढ़ा रहे हैं, जैसे पूजा मैम पढ़ा रही हैं, Ayushi and Kriti and Raghuvendra sir पढ़ा रहे हैं, everyone is guiding you. ये अनअकैडमी स्टोर पे मिल जाएगा। अगर कोड मांगते हैं तो मेरा कोड डाल देना, ठीक है। दैट्स द पॉइंट, ये मैंने आपको बताया। अब सर चलिए सर शुरू करते हैं हमारा जहां पे हमने कंटेंट छोड़ा था, तो हमने यहाँ पे छोड़ा था अगर आपको याद हो तो, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था सी एफ एल, देखो कितना अच्छा है।
ए, अगर आप बहुत ध्यान से देखेंगे, अगर आप बहुत ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। A then B then C then D then E then F then G H I H I J and then K. तो पहला तो भैया के वाला होगा, तो मतलब ये आंसर नहीं होगा, ठीक है। नाउ अब थोड़ा सा दिमाग लगाओ, A B C D E F G H I, F I, F के बाद आई, दो का gap, I J K, I J K L M N O, M N O P Q R, then you will get R. तो अब के के बाद आर यहां भी है और यहां भी है, तो मतलब ये आंसर नहीं होगा। चलो ठीक है। एल के बाद है के, के के बाद जे, जे के बाद आई, देन आई के बाद एच। तो the correct answer would be option number A. समझ आ रहा है? इतने अच्छे तरीके से बता रहा हूं ना आपको मैं, इतनी अच्छी तरीके से बता रहा हूं कि मुझे नहीं लगता कि आपको कोई इसमें डाउट या प्रॉब्लम होना चाहिए। दैट इज द पॉइंट जो मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूं यहां से। This is gonna be really really very important for all of you. बहुत अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं आपको, सब कुछ गाइड करने की कोशिश कर रहे हैं आपको, तो कृपया करके इस चीज का लाभ उठाएं। एक वीडियो में मैंने पूरा तुम्हारा ये Alphabetical Series जो है वो एकदम जो coding decoding के अंदर में आता है, इसको मैंने कवर अप कर दिया है। I hope you guys are getting clear है सभी को सर। यहाँ पे कोई परेशानी, कोई डाउट नहीं होना चाहिए किसी भी बच्चे को। Is it clear? Is this clear? चलिए आगे चलते हैं। दूसरा हमारा आता है, चलिए इसका आंसर जैसे मैंने बताया के आर एच है, तो के आर एच है। B D F C F I E I M. अब देखो लॉजिक, बी सी ए, अगर तुम ए लिखो A B C D E, तो क्या लग रहा है लॉजिक? बी के बाद सी, सी के बाद ई, अब बी के बाद सी, सी के बाद ई, आगे क्या आएगा? Now D E F, D E F G H I, तो हर बार एक एक गैप बढ़ता जा रहा है। आई, आई के बाद I, D E F G H I J K L M, तो अगला तो भैया एम आएगा। क्या लगता है आपको एम कहाँ है? According to me answer would be option number B. Check कर लो क्या ऑप्शन नंबर बी आंसर है। कॉन्जिक्यूटिव इंक्रीज, पहला टू, देन थ्री, देन फोर, ये पूरा का पूरा कॉन्जिक्यूटिव इंक्रीज हो रहा है। देखो किसी एक को पकड़ लो जहां ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है, हालांकि इस क्वेश्चन में तो कहीं पे भी मैच नहीं कर रहा था, तो अगर मैं ए को भी पकड़ता तो कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं होता, आ, मैं बी को भी पकड़ता तो कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं होता, बिकॉज सारे ऑप्शन डिफरेंट हैं, कुछ देखो सेम नहीं है यहाँ पे, है ना। तो इस तरह के क्वेश्चन तो मेरे हिसाब से बहुत आसान होते हैं यार, बहुत ही आसान होते हैं।
है ना। इस तरह के क्वेश्चन बहुत ही आसान होते हैं, बहुत ईजिली बनने वाले होते हैं और यहाँ पे आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं के बराबर होती है, ठीक है। अच्छा, मैंने आपको फिर कहा कि अगर आपको सब्सक्रिप्शन वगैरह लेना हो तो प्लीज़ गाइज बताइएगा। ये जो अभी आप वेरी पॉपुलर कोर्स है ये हमारा, जो कि आप देख सकते हो crack crack MHCET in 15 days, तो आप ज़रूर इसे एनरोल करिए। ये अनअकैडमी स्टोर पे मौजूद है, तो आपको ये वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। Is this clear? ये आपको वहाँ पे बेसिकली देखने को मिल जाएगा। मुझे नहीं लगता आप में से किसी को इसमें डाउट होनी चाहिए। चलिए दो चार क्वेश्चन सर और बना लेते हैं, मज़ा तो आ रहा होगा आप लोगों को, मैं पूरा गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि मज़ा आ रहा होगा, ठीक है। चलिए फिर आगे चलते हैं। चलिए एक क्वेश्चन और है हमारे सामने, ए जेड बी। अब देखो दिमाग लगाओ, ए सॉरी दिमाग लगाओ यहाँ पे, ठीक है, दिमाग लगाओ, A B C D E F G, then देखो A B C D E F, आगे क्या आएगा, आगे क्या आएगा, A B C D E F G, क्या आएगा बताओ। तो यहां पर ई के बाद एफ, एफ के बाद जी, तो जी वाले आंसर होंगे, तो इसे काट दो, इसे काट दो। अब देखो जेड के बाद एक्स, तो अब भी तुमको पता हो रिवर्स ऑर्डर में जाओगे तो क्या होता है, Z then Y then X, तो मतलब एक उल्टा जा रहा है, उल्टा जा रहा है कि नहीं जा रहा है बताओ। ये कहलाता है ना तुम्हारा, ये उल्टा जा रहा है कि नहीं जा रहा है बताओ। जैसे कि U V W X Y Z, Z हो गया 26, ये हो गया 25, ये हो गया 24, ये हो गया 23, राइट, यू वी डब्ल्यू. अब देखो यहाँ पे Z then x, Z के बाद तुरंत एक्स, एक का गैप वाई का, एक्स के बाद वी, एक्स के बाद वी आ जा रहा है तुम्हारा, तो एक का गैप, वी के बाद क्या आएगा सर, टी आ जाएगा। तो I think x तो नहीं आएगा, टी आएगा, तो option number C would be the correct answer. देख लो sir, C is the correct answer. एक बार फॉरवर्ड ऑर्डर में, एक बार रिवर्स ऑर्डर में, एकदम क्लियर हो रहा होगा। एक बार फॉरवर्ड ऑर्डर में जाइए, एक बार रिवर्स ऑर्डर में जाइए, it's very very correctly fine, कि बिल्कुल सही लग रहा होगा आपको, बिल्कुल सही जा रहा होगा ये। So this is my point where I need to explain you कि आप इसको कैसे सही कर सकते हैं। अब ये कुछ क्वेश्चंस थे जो मैंने प्रैक्टिस कराए हैं। एक क्वेश्चन मैं चाहता हूं कि आप कमेंट सेक्शन में मेरे को आंसर करें कि आपको क्या लग रहा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको मिसलेनियस है, मैं चाहता हूं इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट सेक्शन में आंसर, मतलब मेरे को कमेंट सेक्शन में बताएं कि बेसिकली ये सही है कि नहीं है। आपके पास ऑप्शन है ए बी सी डी, अब ये आपके पास ऑप्शन है और आपको बताना है कि ये सही है कि नहीं।
आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं पर्सनली कमेंट सेक्शन देख के आपको इसका आंसर बताऊंगा। And this is your kind of a homework, ये आपका काइंड ऑफ ए होमवर्क है। तो प्लीज गाइज एक बार चेक करके आप प्लीज बताइए कि क्या ये सही है कि नहीं। तब तक के लिए आशा करता हूं क्लास पसंद आई होगी। Do like the session, अच्छा लगता है कमेंट करिए और मेरा कोड ए एम ए टेन जरूर इस्तेमाल करिए। Till then bye everyone, bye guys.